मेरे YouTube channel gadget interest में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं samsung के top five best mid range smartphones के बारे में। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो और जानते हैं कि हमारी आज की लिस्ट में कौन-कौन से पांच स्मार्टफोन हैं। इस लिस्ट में सबसे पहले है samsung Galaxy M thirty one. इस स्मार्टफोन को मार्च 2020 में ऑफिशियली लॉन्च किया गया था। यह स्मार्टफोन एंड्रॉयड V ten Q पर बेस्ड है और custom U I Samsung one U I पर रन करता है। इसमें आपको मिलती है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जिसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास B3 का प्रोटेक्शन भी मिलता है। इसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, साथ में स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है ten eighty into twenty three forty pixels का। स्क्रीन में आपको एस्पेक्ट रेशियो मिलता है 19.5 रेशियो 9। इसमें आपको Samsung Exynos nine octa nine six double one का चिपसेट मिलता है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और जीपीयू मिलता है माली G seventy two M P three का। इसके कैमरा की बात करें तो इसमें आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जहां मेन सेंसर 64 मेगापिक्सल का है। इसमें आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है, 5 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का ही इसमें आपको डेप्थ सेंसर मिलता है। सेल्फी के लिए इस स्मार्टफोन में आपको मिलता है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। इसमें आपको 6000 एम ए एच की बैटरी मिलती है, जो कि 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके प्राइस की बात करें तो इस स्मार्टफोन का बेस वेरिएंट जो कि छह जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ आता है, उसे आप खरीद सकते हैं पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये में। इस लिस्ट में हमारा अगला स्मार्टफोन है samsung Galaxy M twenty one. इसे मार्च 2020 में लॉन्च किया गया था। ये स्मार्टफोन भी एंड्रॉयड V ten Q पर बेस्ड है और custom U I Samsung one U I पर रन करता है। इसमें आपको मिलती है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जिसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास B3 का प्रोटेक्शन भी मिलता है। इसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है और स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है ten eighty into twenty three forty pixels का। स्क्रीन में आपको एस्पेक्ट रेशियो मिलता है 19.5 रेशियो 9 का। इसके चिपसेट की बात करें तो यहाँ आपको मिलता है Samsung Exynos nine octa nine six double one का चिपसेट, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और जीपीयू इसमें आपको मिलता है माली G seventy two M P three का। इसके बेस वेरिएंट में आपको चार जी बी की रैम मिलती है और चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। एक्सपेंडेबल मेमोरी इसमें आपको मिलती है अप टू पाँच सौ बारह जी बी की। इसके कैमरा की बात करें तो इसके रियर में आपको मिलता है ट्रिपल रियर कैमरा, जहां मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का इसमें आपको डेप्थ सेंसर मिलता है। सेल्फी के लिए इसके फ्रंट में आपको मिलता है 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। इसमें आपको 6000 एम ए एच की बैटरी मिलती है, जो कि 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके प्राइस की बात करें तो आज की डेट में इस स्मार्टफोन का प्राइस है बारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये।
हमारी आज की लिस्ट में अगला स्मार्टफोन है samsung galaxy A50s। इस स्मार्टफोन को सितंबर 2019 में ऑफिशियली लॉन्च किया गया था। ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड V9 पाई पर लॉन्च हुआ था। इसमें आपको मिलती है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले। इसमें आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है 1080 इंटू ट्वेंटी थ्री फोर्टी पिक्सल्स का। एस्पेक्ट रेशियो इसमें आपको मिलता है 19.5 रेशियो 9 का और इसमें आपको bezel-less water drop notch display मिलती है। इसके चिपसेट की बात करें तो यहाँ आपको मिलता है Samsung Exynos nine octa nine six double one का चिपसेट, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ग्राफिक कार्ड इसमें आपको मिलता है Mali G seventy two M P three का। चार जी बी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल मेमोरी इसके बेस वेरिएंट में आपको मिलती है और एक्सपेंडेबल मेमोरी मिलती है अप टू पाँच सौ बारह जी बी की। इसके कैमरा की बात करें तो इसके रियर में आपको मिलता है ट्रिपल रियर कैमरा, जहां मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का इसमें आपको डेप्थ सेंसर मिलता है। इसके फ्रंट में आपको सेल्फी के लिए मिलता है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और इसमें आपको 4000 एम ए एच की बैटरी मिलती है जो कि 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके प्राइस की बात करें तो इस स्मार्टफोन को आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। हमारी इस लिस्ट में अगला स्मार्टफोन है samsung galaxy A thirty S. इस स्मार्टफोन को सितंबर 2019 में ऑफिशियली लॉन्च किया गया था। ये स्मार्टफोन भी ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड V9 पाई पर लॉन्च हुआ था। इसमें आपको मिलती है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जिसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिलता है और इसमें आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है seven twenty into fifteen sixty pixel का। एस्पेक्ट रेशियो इसमें आपको मिलता है 19.5 रेशियो 9 का। इसके चिपसेट की बात करें तो इसमें आपको मिलता है Samsung Exynos seven octa seven nine zero four का चिपसेट और ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। जीपीयू इसमें आपको मिलता है Mali G seventy one M P two का। चार जी बी की रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल मेमोरी इसके बेस वेरिएंट में आपको मिलती है और एक्सपेंडेबल मेमोरी मिलती है अप टू पाँच सौ बारह जी बी की। इसके कैमरा की बात करें तो इसके रियर में आपको मिलता है ट्रिपल रियर कैमरा, जहां मेन सेंसर 25 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का इसमें आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। सेल्फी के लिए इस स्मार्टफोन में आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। इसमें आपको 4000 एम ए एच की बैटरी मिलती है जो कि 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके प्राइस की बात करें तो इस स्मार्टफोन को आप आज की डेट में सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में खरीद सकते हैं। हमारी आज की लिस्ट का लास्ट स्मार्टफोन है Samsung Galaxy M thirty S. इस स्मार्टफोन को सितंबर 2019 में ऑफिशियली लॉन्च किया गया था। ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड V9 पाई पर लॉन्च हुआ था और custom UI Samsung one UI पर रन करता है। इसमें आपको मिलती है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जिसमें आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है 1080 इंटू ट्वेंटी थ्री फोर्टी पिक्सल्स का। इसमें आपको एस्पेक्ट रेशियो मिलता है 19.5 रेशियो 9 का। इसमें आपको bezel-less water drop notch display मिलती है।
इसके चिपसेट की बात करें तो इसमें आपको चिपसेट मिलता है samsung Exynos nine octa nine six double one का, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। जीपीयू इसमें आपको मिलता है माली G seventy two M P three का। चार जी बी की रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल मेमोरी इसमें आपको मिलती है। एक्सपेंडेबल मेमोरी मिलती है अप टू पाँच सौ बारह जी बी की। इसके कैमरा की बात करें तो यहाँ आपको मिलता है 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा, जहाँ मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। सेल्फी के लिए इसमें आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। इसमें आपको 6000 एम ए एच की बैटरी मिलती है जो कि 15 वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके प्राइस की बात करें तो आज की डेट में आप इस स्मार्टफोन के बेस वेरिएंट को पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में खरीद सकते हैं। दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो आप मिस ना करें।